सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुविचार सी रिस्ते चाहे कितने भी, दूर क्यों नहूं, उन्हें अपने पन का ऐसास दिलाते रहना चाहिए आत्मविश्वात जिन्दगी की सबसे खुबसूरत सुबा होती है, जो आपके पूरे दिन को खुबसूरत बनाए रखती है जिनका वक्त खराब है, उनका साथ जरूरती, मगर जिनकी नियत खराब है, उनसे दूर रहना ही बहतर है आज का पंचांग असुपसम में, सुबा साथ बच कर तीस मिलड से, नौ बच कर दस मिलड तक रहेगा आज कभी जीद महुरत, अर्था दिन का सबसे सुपसम में, दुपहर बारा बच कर चार मिलड से, बारा बच कर अंठावन मिलड तक रहेगा आज अंदर मां शेह राशी पत संचार करेगी और आज शूरिय मेथो राशी पर रहेंगी व्रिशाब रासी 4 जुलाई 2022 देन शोमर आज के दिन आपके लिए बहुत शुप है आपको वित्ती छेत्र में अपने प्रयासों के चलते लाब होगा आप अपने परीजनों के लिए शर्वुत्तम उपलब्द चीज खरीदना चाहेंगी बस इतना ध्यार रखें कि सारा पैसा खर्चन ना करकी कुछ बचत भी कर ली आप अपने परिवार के साथ कुछ बहुत खासपल गुजारेंगी जिनें आप हमेशा याद रखेंगी जीवन इस तर को और अधिक बहतर बनाने के लिए आपको संकल पलेंगी और दृता से उसका पालन भी करेंगी बुजी उर्गोता था वरिष्ट वैक्तियों के आशिरवाद्वा अनुभाव से बहुत कुछ शेखने का मौका मिलेगा पुरानी बातों को छोड़ कर नई उर्जा के साथ काम करने की कोशिश करी उधार शिंता कम होने से पूरी छमता के साथ काम करना मुस्किल होगा आप जरू सदिक जिम्मेदार या ना ले अभी के समय में छमता के नुशार ही काम करी कर जैसे सम्मंदित बर निर्णन लिया चाहेगा इस कारण अपेक्षित प्रगर्ती प्राप्त होगी पार्टनर के साथ ठीक से बाच इतना होने से एक दुश्रे के लिए मैसूस होने वाली नराजगी दूर करने की कोशिश करें साररी कमजूरी के कारण आलस मैसूस हो सकता है सौधानिया वेवारिक दुश्टी कोड रखें भावनाओं में बहर कर कुछ निर्ने गलत भी होशकती हैं संतान की पढ़ाईवा करिया से समंदित कारियों में खर्चों के अधिकता रहेगी मन में नकरात्मक विचार ना उपरशने दे बात करते हैं लव लाइफ की घर में शुक्षानते पुर्ण महार रहेगा जीवन साथी का सहयोग आपको आत्म विश्वास्वा आत्मबल प्रदान करेगा आप किसी अलग शंश्क्रिती या किसी दूश्रे देश के रहने वाले के प्रती आकर्शित हो सकते हैं आप इस आदमी के लिए काफी उर्शुक और भावनात्मक अनुभाव करेंगी जब आप इस आदमी के साथ होंगे तो आपको बाकी दुनिया से कोई मतलब नहीं रह जाईगा अगर भगवान ने चाहा तो इस सम्मन को जल्दी कोई ठोस रूप भी मिल सकता है बात करते हैं करियर की आज के दिन जो लोग सारवजनिक छेत्र में कारे करते हैं उन्हें आगे बढ़ने के अच्छे ओशर एवां पदुन्नती मिल सकती है अगर आपने सारवजनिक छेत्र में नौकरी के लिए आवेदन किया हुआ है तो आपको सुप संदेश मिल सकता है ये समय किसी दूशी नौकरी जैसे की प्रसासनिक कारियों के आवेदन के लिए भी अच्छा है अगर आप अपनी वर्तमान नौकरी से खुश नहीं हैं कारेस्थल पर वर्तमान गतिवीध्यों पर ही धिहान दे काम काज का बोज बढ़ेगा काम समय पर निप्टाने की कोशिश करी इस समय नई योजना या प्लाटिंग पर काम करना नुक्षान दे रहेगा बात करते हैं सेहत की अत्यदिक ठकान और तनाओं का असर आपके स्वास्त पर पढ़ सकता है कुछ समय अपने अराम के लिए भी अवश्य निकाली इस बात पर धिहान दे की आज ओपिस में कौन बिमार है और उनके द्वारा प्रयोग की ये जा रहे टेली फोन, लेप्टॉप या दूश्रे उपकरन का प्रयोग करने से बची अगर आप ऐसा कर पाएं तो असानी से संक्रमर से भी बच सकते हैं आप बहुत परोपकारी हैं और दुश्रों का जितना ख्याल आप रखते हैं वावास्तों में प्रसंसा के योग्य हैं लेकिन ना भूले की अपना ध्यार रखना ही उच्छे थैं आज का उपाएं आज अब शिव जी को खीर का भोग लगाएं शुब रहेगा जीवन में हमेशा सकरात्मक सोच के साथ आगे बढ़ते रहें आपका दिन शुब हूँ